अब गाइस सबसे पहले बात करेंगे shareus क्या है। shareus एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप किसी भी कंटेंट के लिंक को मोनेटाइज कर सकते हैं। मोनेटाइज इन the sense आप किसी भी कंटेंट के लिंक को कॉपी करेंगे, मतलब यूट्यूब से किसी भी वीडियो के एक लिंक को मैंने कॉपी कर लिया या फिर किसी भी एप्लीकेशन के लिंक को कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद में उस लिंक को अपन को यहाँ पर पेस्ट करना होगा। यहाँ पर आप पेस्ट करने के बाद में ये जो वेबसाइट क्या करेगी, अपना एक खुद का लिंक दे देगी शॉर्ट करके। फिर आप उस लिंक को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या फिर अपने दोस्तों के साथ कहीं पे भी आप शेयर करेंगे। व्हाट्सअप हो गया, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब हो गया या फिर इंस्टाग्राम हो गया, कहीं पे भी आप शेयर करेंगे। उस लिंक के ऊपर जितने भी क्लिक्स आएंगे, लिंक के थ्रू जितने भी व्यूज आएंगे, उसके हिसाब से आपको अर्निंग होगी। अब कितनी अर्निंग होगी वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे पाँच सौ रुपये का सी पी एम बता रहा है, मतलब यहाँ पर सी पी एम जो बताता है वो हज़ार क्लिक्स पे बताता है, हज़ार व्यूज़ पर। एक हज़ार व्यूज़ अगर आप आपके उस लिंक के थ्रू आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये की अर्निंग हो जाएगी। अगर आप डेली दो हज़ार क्लिक्स भी लेके आते हो, दो हज़ार व्यूज़, तो आपको एक हज़ार रुपये की अर्निंग हो जाएगी। अगर आपके पास अच्छी खासी सब्सक्राइबर बेस है, अच्छी अच्छी खासी ऑडियंस बेस है, तो आप आराम से पाँच हज़ार से दस हज़ार क्लिक्स आराम से लेके आ सकते हो और आपकी जो अर्निंग है वो ढाई हज़ार से लेके पाँच हज़ार रुपये आराम से हो जाएगी डेली की गाइस। तो गाइस ऐसा प्लेटफॉर्म है shareus, यहाँ से आप अपनी लिंक्स को मोनेटाइज करके आप खुद का अपना खुद का पैसा छाप सकते हो यहाँ से, इस साइड से गाइस। इसके अंदर आपका एक रुपये भी नहीं लगने वाला, बस फ्री में आपको इसके अंदर काम करना है। अब गाइस मैं आपको यहाँ पर डेमो के लिए बता देता हूँ कैसे अपने लिंक्स को सॉर्ट करना है। तो गाइस इसके अंदर रजिस्टर करना, रजिस्टर कैसे करना ये मैं वीडियो के बाद में बताऊंगा, पहले मैं आपको बता देता हूँ कैसे अपने लिंक्स को सॉर्ट करना है। लिंक्स को सॉर्ट करने से पहले आपको एक सेटिंग करनी होगी। इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर कॉर्नर में एक सेटिंग वाला आइकन दिखाई दे रहा होगा, आपको सिंपली से इस सेटिंग वाला आइकन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सेटिंग वाला आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज शो हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, नो एड्स और एड्स। तो गाइस यहाँ पर आपको एड्स वाला ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। आप जिस लिंक को शॉर्ट करेंगे वो लिंक अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, फिर जो भी बंदा उस लिंक पे क्लिक करके मेन कंटेंट तक पहुंचेगा तो उसके सामने एक दो एड्स आएंगे, उन्हीं एड्स का रेवेन्यू जनरेट होता है और आपके साथ शेयर किया जाता है। अगर आप नो एड्स पे क्लिक कर देंगे तो आपको एक रुपए की भी अर्निंग नहीं होगी। यहाँ पर आप एड्स वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Then यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आता है कैटेगरी। तो यहाँ पर आपको जिस जिस टॉपिक से रिलेटेड आपने लिंक शॉर्ट किया था, मतलब जैसे आपने किसी वीडियो के लिंक को कॉपी किया था या फिर किसी मोड एपी के एप्लीकेशन के लिंक को कॉपी किया था या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक को आपने कॉपी किया था, तो यहाँ पर आपको उस कैटेगरी को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर मैंने वीडियो के लिंक को कॉपी किया, मतलब यहाँ पर कैटेगरी अपन पहले सेलेक्ट कर देते हैं। जैसे मैंने मुझे यहाँ पर वीडियो के लिंक को शॉर्ट करना है इसलिए मैंने यहाँ पे वीडियो पे क्लिक कर रखा है। बाकी आप देख सकते हो आपके पास पी डी एफ होगी या फिर कोई एजुकेशन रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होगी या फिर कोई इंटरटेनमेंट एप्लीकेशन वगैरह हो तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर मैंने वीडियो सेलेक्ट कर दिया क्योंकि मुझे यहाँ पर वीडियो के लिंक को कन्वर्ट करना है, शॉर्ट करना है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टैग्स वाला, तो यहाँ पर आप अपने कैटेगरी अनुसार टैग्स दे सकते हो, मतलब आपको ज़्यादातर कौन से लिंक शॉर्ट करने हैं, जिस टॉपिक से रिलेटेड आप लिंक शॉर्ट करेंगे उसी टॉपिक से रिलेटेड यहाँ पर आपको कीवर्ड्स देने होंगे। जैसे कोई वीडियो के अंदर अपन ने इन्फॉर्मेशन शेयर करी कि अपने यूट्यूब चैनल को कैसे मोनेटाइज किया जाता है या फिर किसी वीडियो के अंदर अपन ने किसी एप्लीकेशन का जिक्र किया तो एप्लीकेशन से रिलेटेड एप्लीकेशन का नाम वगैरह यहाँ पर अपन टैग्स लगा सकते हैं, जैसे यूट्यूब वीडियोस के अंदर अपन लगा सकते हो। यहाँ पर आप पाँच सौ करेक्टर के कुछ भी टैग्स यहाँ पर लगा सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर लगा रखा है मोनेटाइज your channel, तो इक्कीस वर्ड्स का यहाँ पे हो गया गाइस, पाँच सौ वर्ड्स तक आप लगा सकते हो। अब देखने को मिलता है आपको मोनेटाइज विथ मनी, तो आपको इसको ऑफ रखना होगा गाइस। इसको अगर आप ऑन कर लेते हैं तो आप डायरेक्ट इनकम कर सकते हो यहाँ से। जैसे इसको अपन इन ऑन कर लेते हैं, मैं आपको समझा देता हूँ गाइस। तो गाइस यहाँ पर अपन ऑन कर लेते हैं और यहाँ पर आप पैसा डालेंगे, मतलब जैसे आपने किसी लिंक को शॉर्ट किया, शॉर्ट करने के बाद में आपने किसी सब्सक्राइबर्स के साथ भेज दिया उस लिंक को, या फिर किसी यूजर्स के पास भेजा, अपने दोस्तों के साथ साथ भेजा, तो जो भी दोस्त उस लिंक पे क्लिक करेगा तो सबसे पहले एक पेमेंट वाला ऑप्शन आएगा कि आपको इतने रुपए पेमेंट करना होगा, एक रुपये, दो रुपये, दस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, आप डायरेक्ट उस मेन कंटेंट को देख पाएंगे। अगर गाइज आप ऐसा करना चाहते हो तो कर सकते हो, बाकी मेरे मैं रिकमेंड करूंगा आप इसको ऑफ रखना, ऑफ रख दीजिएगा, क्योंकि कोई भी मेंबर, कोई भी ऑडियंस ये नहीं चाहती कि मुझे पैसा पे करना पड़ेगा और मैं इसको पैसा पे करके इस कंटेंट को देखूँ। तो गाइज आजकल सब चाहते हैं कि फ्री में कोई से भी कंटेंट ओपन हो जाए, तो इसको ऑफ रखना। आपको ऐसे ही एक हज़ार क्लिक्स पे पाँच सौ रुपये की अर्निंग हो रही है तो इसको ऑफ ही रखना होगा। अब यहाँ पर आपको सेव वाले बटन पर क्लिक करके इस इन्फॉर्मेशन को आपको सेव कर देना होगा। यहाँ पर मैंने सेव कर दिया। सेव करने के बाद में अब गाइज आपको क्या करना होगा, किसी भी कंटेंट के लिंक को कॉपी करना है। जैसे मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक यूट्यूब वीडियो के लिंक को मैंने कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद में उस लिंक को यहाँ पर मैं पेस्ट करूँगा। जैसे यहाँ पर मैं प्रेस करके रखूँगा और यहाँ पर पेस्ट वाले बटन पर मैं क्लिक कर दूंगा। क्लिक कर दिया। आप सिंपली से इंस्टेंट शॉर्ट वाले बटन पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो इंस्टेंट शॉर्ट वाला ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट क्या करेगी, अपना एक खुद का लिंक दे देगी शॉर्ट करके। यहाँ पर आप देख सकते हो लिंक चेंज हो गया गाइस। अब आपको सिंपली से इस कॉपी वाले बटन पर क्लिक करके इस लिंक को कॉपी कर लेना होगा यहाँ से। अब कॉपी हो चुका है ये लिंक्स। अब इस लिंक को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर करना है, या फिर आप चाहो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे इसको आप शेयर कर सकते हो। यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, या फिर कोई टेलीग्राम का चैनल हो गया, ग्रुप हो गया, वहाँ पर आप शेयर करेंगे। फिर इस लिंक पे जो भी मेंबर क्लिक करेगा, जो भी यूजर क्लिक करेगा, जिस कंटेंट का आपने लिंक शॉर्ट किया था उस कंटेंट को प्ले करके देख लेगा। तो गाइज इस हिसाब से आपको अर्निंग होगी गाइज। जैसे एक हज़ार मेंबर्स ने इस पर क्लिक करके उस कंटेंट को वॉच कर लिया तो यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये की अर्निंग हो जाएगी। अगर आपके पास अच्छी खासी ऑडियंस है, अच्छे खासे सब्सक्राइबर्स है, अच्छे खासे दोस्त है, ग्रुप है अच्छे खासे, तो वहाँ पर आप शेयर करेंगे तो आप डेली के पाँच से दस हज़ार क्लिक्स आराम से लेके आ सकते हो और आराम से आप डेली के ढाई हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक अर्न कर सकते हो गाइस। अब गाइस बात करेंगे इसके अंदर पेमेंट किस किस के थ्रू ले सकते हो आप गाइस। पेमेंट गाइस इसके अंदर आपको डेली डेली मिल जाएगा। अगर पचास रुपये की अर्निंग, मिनिमम पचास रुपये की डेली अर्निंग होती है तो आपको डेली पेमेंट अपने अकाउंट में भेज दिया जाएगा। फ़ोन पे आप ले सकते हो या फिर अपने बैंक अकाउंट में डायरेक्ट आप ले सकते हो। पेमेंट लेने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, यहाँ पर बिलिंग वाला। आपको सिंपली इस बिलिंग वाला ऑप्शन पर क्लिक करना होगा गाइस। मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर चार पांच ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। पेमेंट का, पेमेंट का, पेमेंट लिमिट का, रिसेंट पेमेंट का, रिसेंट परचेज का, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको सिंपली से फर्स्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, पेमेंट्स वाला ऑप्शन पर। यहाँ पर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस तरह का पेज शो हो जाएगा। यहाँ पर आपकी जितनी भी अर्निंग होगी यहाँ पर शो हो जाएगी। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो एक पॉइंट छियासी रुपये मेरी शो हो रही है, मतलब यहाँ पर अभी तक मैंने पचास रुपये की अर्निंग नहीं करी। अगर मैंने पचास रुपये की अर्निंग कर ली होती तो मेरे अकाउंट में आ जाता ऑटोमेटिक। यहाँ पर आप देख देख सकेंगे पेमेंट थ्रेशोल्ड यहाँ पर पचास रुपये बता रहा है, मतलब अभी एक पॉइंट छियासी रुपये की अर्निंग हुई। अगर आपकी पचास रुपये की अर्निंग हो जाती है तो ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा। इससे पहले आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो मैनेज पेमेंट मेथड, आपको सिंपली से इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपना बैंक अकाउंट और अपना फ़ोन पे नंबर वगैरह जो भी है दे सकते हो गाइस। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कैसे अपना बैंक अकाउंट ऐड करना है। तो गाइस यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ नहीं होगा, यहाँ पर तो सिर्फ आपका बैंक अकाउंट या फिर आपने जो भी पेमेंट मेथड ऐड किया था वो शो होगा। कैसे आपको ऐड करना मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से ऐड नहीं होगा आपका पेमेंट, यहाँ पेमेंट मेथड यहाँ से ऐड होगा। पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो गाइस यहाँ पर आपको पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद मैं यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन पर। पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे your payment setting is incomplete, यहाँ पर इनकम्प्लीट बता रहा है। यहाँ से आपको पेमेंट मेथड ऐड करना पड़ेगा। कैसे करना है, यहाँ पर आपको सिलेक्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो गाइस दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, यू पी I D और बैंक ट्रांसफर। एक तो आप यू पी I D से अपना पेमेंट ले सकते हो और एक डायरेक्ट आप बैंक ट्रांसफर भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप जिसके थ्रू पेमेंट करना चाहते हो उस पर क्लिक करके चूज कर लीजिएगा। तो गाइस यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ यू पी आई पे। आप चाहो तो बैंक अकाउंट भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। बैंक बैंक अकाउंट में अगर आप क्लिक करोगे तो बैंक अकाउंट डिटेल आपको फिल करनी होगी, जैसे बैंक अकाउंट नंबर या फिर आपका बैंक ब्रांच नेम और जो बैंक बैंक अकाउंट में बैंक होल्डर नेम, जो आपका नाम, जिस किसी का भी बैंक अकाउंट आप ऐड करोगे उसका नाम और साथ में I F S C code number वगैरह, ये सारी चीज़ें फिल करके उसके बाद में आपको अपने अकाउंट को ऐड कर देना होगा। यहाँ पर मैं यू पी I D दे देता हूँ। अगर आप यू पी I D दे सकते हो दे दीजिएगा, क्योंकि यू पी I D आप किसी की भी दे सकते हो। फ़ोन पे हो गया, गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, या फिर आपने कोई U P I D create कर रखी है बी एम भीम ऐप से, तो उसको भी यहाँ पे आप डाल सकते हो। यहाँ पर मैं अपनी U P I D fill कर देता हूँ। यहाँ पर मैं प्रेस करके रखूँगा, then यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैंने अपनी यू पी I D दे दी है। अब सिंपली से सेव डिटेल वाले बटन पर अपन क्लिक करेंगे। जैसे ही अपन सेव डिटेल वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो अपनी जो यू पी I D वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकेंगे guys U P I D add हो चुकी है। अगर आप इसको चेंज करना चाहो तो चेंज डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके चेंज भी कर सकते हो। अगर आप अपना बैंक अकाउंट ऐड करना चाहो तो यहाँ पर क्लिक करके अपना बैंक अकाउंट भी ऐड कर सकते हो गाइस। यहाँ पर इस तरह से अपने अकाउंट को ऐड कर देना होगा। अब अपन वापस जाएंगे उसी बिल पेमेंट वाला ऑप्शन के अंदर, अपना जो अकाउंट है वो ऐड हुआ है या नहीं ये अपन चेक कर लेते हैं। यहाँ पर बिलिंग वाला ऑप्शन पर अपन क्लिक करेंगे और यहाँ पर पेमेंट वाला ऑप्शन पर अपन क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में गाइज यहाँ पर आप देखेंगे अपना जो बैंक अकाउंट है वो ऐड हो चुका है। यहाँ पर मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार।
तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे अपना जो बैंक अकाउंट है ऐड हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो यू पी आई ट्रांसफर टू, ये जो भी यू पी आई I D अपन ने डाल रखी है वो यहाँ पर शो हो जाएगी। अब अब जब भी हमारा पेमेंट यहाँ पर पचास रुपये से ज़्यादा बन जाएगा, ऑटोमेटिक विड्रॉ हो जाएगा आपके अकाउंट के अंदर गाइस। तो गाइस इस तरह से अपना बैंक अकाउंट इसके अंदर ऐड किया जाता है। अब गाइस बात कर लेते हैं इसके अंदर आपको रजिस्टर कैसे करना है, अपना अकाउंट कैसे बनाना है। अकाउंट बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है Register Link करके, उस लिंक पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने इस तरह का पेज शो हो जाएगा। आप गूगल क्रोम ब्राउजर पे डायरेक्ट हो जाओगे, वहाँ पर आपके सामने इस तरह का पेज शो हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस। अब यहाँ पर आपको क्या डिटेल फिल करनी है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर अपना नाम फिल करना होगा, जिस किसी के भी नाम के थ्रू आप अपना अकाउंट बनाना चाहते हो यहाँ पर आपको फिल कर देना होगा। Then यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी फिल करनी होगी। उसके बाद में पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देने होंगे। एकदम स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाओ है क्योंकि कहीं आपका अकाउंट हैक वगैरह नहीं हो जाए, इसलिए स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना चाहिए। यहाँ पर आपको अपना निक नेम देना है, निक नेम कोई सा भी दे सकते हो गाइस। और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर ऐड करना होगा। सिंपली से आपको साइन अप वाले बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप साइन अप वाले बटन पर क्लिक करेंगे आपका अकाउंट इसके अंदर बन जाएगा और उसके बाद में आप किसी भी कंटेंट के लिंक को शॉर्ट करके लिंक को मोनेटाइज कर सकते हो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करके रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो इस साइट से गाइस। तो गाइस इस तरह से आपको इसके अंदर वर्क करना है, काम करना है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ऑनलाइन अर्निंग रिलेटेड वीडियोस लेके आता रहता हूँ। So guys subscribe my YouTube channel. आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।